So what's up everyone, 28 June के दोनों ही शिफ्ट के पेपर JEE Mains के ओवर हो चुके हैं और एक ही वीडियो में दोनों ही शिफ्ट्स का रिव्यू लेके मैं आया हूँ। तो जो मॉर्निंग वाली शिफ्ट थी वो एक ईजियर शिफ्ट थी, ईजियर थी तो ज़्यादा मार्क्स तुम्हें चाहिए होंगे एक अच्छा परसेंटाइल बनाने के लिए। केमिस्ट्री एज यूजुअल दोनों ही शिफ्ट का अगर मैं बोलूँ तो एनसीईआरटी ओरिएंटेड थी, line by line direct questions आ रहे हैं केमिस्ट्री में। इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दोनों बैलेंस्ड पूछे जा रहे हैं और न्यूमेरिकल में फिजिकल के आउट ऑफ टेन सात से आठ क्वेश्चन सिर्फ फिजिकल केमिस्ट्री के रह रहे हैं, तो उस वो अच्छे से देख लेना। उसमें भी जो तुम्हारा ड्यूमास मेथड, जेल्डॉल मेथड रहता है उनको पढ़ लेना, क्योंकि उनके डायरेक्ट एक दो क्वेश्चन आ जा रहे हैं। फिजिक्स में मॉडर्न फिजिक्स का एज यूजुअल वेटेज काफ़ी ज़्यादा रह रहा है, दोनों ही शिफ्ट में रहा है, तो मॉडर्न फिजिक्स पर अच्छे से ध्यान देना। और इनफैक्ट इवनिंग वाली शिफ्ट में क्या हुआ है कि इलेवेंथ से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं एज़ कंपेयर टू ट्वेल्थ, और इलेवेंथ में भी मैकेनिक्स वन से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, तो मैकेनिक्स के भी क्वेश्चन आ रहे हैं। इसलिए मैंने तुम्हें बोला था कि कोई भी चैप्टर लीव करके मत जाना, क्योंकि बेसिक तुम्हें सबकी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी चैप्टर से कभी भी किसी भी शिफ्ट में क्वेश्चन आ सकता है। और अगर बात करें मैथमेटिक्स की, तो mathematics was a bit lengthy, moderate level की थी। मैं ये नहीं बोलूँगा कि मैथमेटिक्स बहुत ज़्यादा टफ थी, बट लेंदी थी। अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट स्ट्राइक कर जाता है तब बहुत अच्छा है, तीन से चार मिनट में तुम्हारा वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कोनिक, वेक्टर थ्री डी, कैलकुलस, इन तीनों का वेटेज अभी तक हमने देखा है कि सबसे ज़्यादा चल रहा है। तो आने वाला अब एक ही दिन बचा है, तो जो भी जिनका भी पेपर कल है वो अच्छे से रेडी रहें। So that's it, all the best, thank you.